तो जैसे के आप लोग ने लास्ट एपिसोट के इंदर देख लिया था कि जो लुवफैंग था वो और ड़ी टाउर के सारी लेवल्स को क्रॉस कर लेता है उसे वुकी गौड देखने के लिए मिलता है वुकी गौड उसे रिवोड के तोर पर मिला था जिसके बाद हम लोग क देखने के लिए मिला था कि वो चार जनरल से वह लोग का स्वागत करने के लिए और वह वापिस एमिलेटर कैम लेके जाते है अब आगे वह लेटर के इंदर जैसी कुछ लोग लुवफैंग को एंटर करते हुए देखते तो वह लोग आपस में बाते करना चार्ट कर देत इसी के साथ यह जो नियूज होती है यह चारू तरफ काफी अरतीजी से फैलती है वही हम लोगो पपल मून होली लैंड के अंदर भी पपल मून होली अंचिस्टर देखने के लिए मिलता है चुकि क्रॉस लैक करके बैठे हुए थे आखे बंद करके तभी सडनले उनके साम मास्टर देखने के लिए मिल सकते थे तबी चुक परपल मून होली मास्टर होता है वह इन सारे यूनिवर्स मास्टर को देखती हुए कहता है कि अगर सची में मिलकी वह वापिस आ चुका है तो हमें जल्दी से अपने प्लान को प्रिपेर करना स्टार्ट करन देना इसी के साथ नेक्स्टी मोमेंट के अंदर हम लोगों देखने के लिए मिलता है पॉपनोन हुली लैंड के काफी सारी उनिवर्स मास्टर जो होता है वह लोग फैंग जिस जगह पे था जिस मिलिटरी ग्राउंड में था उच जगह पे घेरा बनाके खड़े हो जाते है और सब लोग अपने अंसिस्टर को इन सब चीजों के बारे में बता रहे थे कि लोग फैंग उनके नीचे यह है और कुछी टाइम के अंदर जैसी वह उपर आएगा यह सारे एक साथ उसके उपर अटाइक कर रहेंगे और इनके अटाइक सेक्ते जदा पाफुल होंगे कि वह क के अंदर एक मेंन पर्शन हम लोग को देखने के लिए मिल सकता था जिसका नाम चैंग मू था और जो चैंग मू था यह इन सारी युनिवर्स मास्टर के टीम को लीड कर रहा था तब ही जो एंसिस्टर होते पपमून हुली लैंड वाले वो चैंग मू से कहते हैं कि चैंग कर रहा है वही हम लोग को देखने के लिए मिलता है जो चैंग मू मास्टर था वो मनी मन कहता है कि लोग फैंग तुम्हें मारने के लिए मैंने वर्ल्ड आफ जिन के जितने भी लोग है उन सब लोग से गद्दारी कर रहा हूँ कई जो चैंग मू मास्टर है यह एक्चुल पूड़ा सा आगे गाई हम लोग को एक दूसरी आर्मी देखने के लिए मिल सकती थी यह भी कुछ स्पेशल आर्मी के टुप से जिनका नाम स्वाइंग कुएंग आर्मी रखा गया था जैसे जैसे लोग आगे बढ़ते जाते हैं वही इन लोग के सामने एक हेड़कौर्टर चैंड़ मों को रोक लेता है और वह लोग चैंड को रोक पूचता है की वार्यर तुमारी हिम्मत कैसी हुई यहां पर आना सबके लिए मना है तब छो चैंड मों कहता है कि मुझे कमांडर से बात करनी है मेरे पास कुछ काफी अर्जन्ट है उन्हें बताने के लिए तब हो जो गाड होता है वो कहता है नहीं हमारी जो कमांडर है वो तुम जैसे लोगों से बात नहीं करते तुम यहां से चले जाओ इसी के बाद जो चैनमों होता है वो कहता है प्लीज मुझे अंदर आने दीजिए मेरी काफियादा इंपॉर्टन बात है मुझे कुछ काफी आदा इंपॉर्टन कहाना है घाट के बीच में और चैंगमो के बीच में भैस सिड़ जाती तभी अंदर से आवाज आती है कि गाड उसे अंदर आने दो तभी कुछ के चैंगमो की एक जमसे सास अटक गए थी यह जो लेडी थी और कोई नहीं यह लेजंडरी स्वाइन कीन थी जो चार जनरल कमांडर उन्हीं के अंदर से एक मुस्ट पावफुल जनरल कमांडर है और जो स्वाइन क्विंग आर्मी आर्मी जो कि इसे रिया में काफी स्पेशल त्रू फट माने जाते है इस त्रूप को भी स्वाइन्ग क्विंग के दोारा ही स्प्लाइस किया गया था इसके बाद जो च्रम इनकों होता है कर देखताए तब यह अचानक्र से अपने आता है और स्वाइन्ग कीण के सामने जुख जाता है और कहता है कि मुझे हाप Citizen ज् कि ऐसी क्या इतनी ज़्यादा ज़रूरी बात है कि तुम उस गार से फाइट कर रहे थे अंदर आने के लिए और उसके बाद वो कहती है अगर तुम्हारी बात मुझे बेतुका लगी तो मैं तुम्हें डायेकली मौत की सज़ा सुना दूंगी और मैं अपने पालतू कुत्तों को तुम्हें खिला दूंगी चैंग मुझे आको के अंदर हम लोगो कोई भी फियर देखने के लिए नहीं मिल सकता था वो काफे दा कॉंपिडेंस के साथ कहता है कि मेरे पास आपको बताने के लिए काफी बड़ा सीक्रेट है तब ही जो स्व बाद भी वह हमारी वर्ल्ड ऑफ जिन के अंदर जबरदस्ती घुषके आ चुका है मतलब वह एक घुषबेडिया है मुझे जो नियूस है यह कहीं से पता चल गई है और उसके बाद मुझे काफे ड़र लग रहा था कि कोई मेरे ओपर अटैक कर देगा इसलिए जब तक मै यहाँ पर नहीं आया कैम्प के अंदर वापी से नहीं आया मैंना यह चीज सबसे पहले आपी को बताई है जैसी क्वीन इस बात को सुनती है सदनले उसकी जो एक्स्प्रेशन होते है वो चेंज हो जाते है एकदम से उसके अंदर से एक मर्डरिस औरान कलने लग जाता है क् तुम्हारी जो न्यूज है वो सच है और तुम मुझसे कोई जूट नहीं बोल रहे है क्योंकि वर्ल्ड ऑफ जिन के अंदर का फेदा लंबे टाइम से कोई भी आउटसाइड वर्ल से कोई भी विजिटर नहीं आया है तभी वो कहता है कि मैं आपस जूट बोलने की करती है कि बस तुम्हारी आखों के उपर वरुसा करके मैं उस वारियर के उपर इन्वेस्टिगेट करूं मिलकी वे के उपर वैसे तो स्वैम क्रिंग के मन के अंदर भी काफी जाक चुका था लेकिन उसके बाद भी थोड़ा सा ऐसा प्रिटेंड करती है जैसे वह अभी भ जान भी ले सकते हो मैं अपनी इस बात को साबित करने के लिए या फिर अपनी लॉयल्टी दिखाने के लिए अभी इसी वक्त अपनी जान भी दे सकता हूं और इसके अलावा वह जो वारियर है वह आउटसाइड वर्ड से आया है तो आपको उसके उपर मुझे कोई गम नहीं रहेगा जो स्वाइम क्यों होती है वो घुसे में चैंग मो की तरफ देखती हो और कहती है हाँ हाँ ठीक है मुझे कोई इस दरुवत नहीं सिखाने की तुम अभी या से जा सकते हो इसी के बाद कुछ गार्स हम लोगों को देखने के लिए मिलता है ज सकता मैं अपने वर्ट को प्रूव करने के लिए अपनी जान भी देने के लिए आरू आपको मेरे वर्ट के उपर भरुसा करना पड़ेगा जो स्वाइम की होती है थोड़ी से शौक हो जाती है पूरे के पूरे सीन को विटनेस करने के बाद क्योंकि जो सामने वाला परसन अपने पूप करने के लिए तो इतनी बड़ी बात को जानने के बास जो जरूर इस बात के लिए इन्वेस्टिगरठर करना चाहती थी सद्लेंस वान्ien के अंधर मोडरी सेङ से लिए मिलता और यह और हम लोगव को देखने केले मिलता है जो म Sewan के लिए मिलता और सरन वी एक काफी जहें सोल्डर्स 12 देखने के मिलती है QR को देखते हैं तक मचलते वह प्रेसे फोनका सबस्टी से को मता जीन उने लिक हम कर चुक ईया अम यह जलती से जल दीए सारी भात तक पहुचा दीजिए और कुछे डाइम के अंदर यह सारी जो बाते होती है सारे जितने भी चीज़े अभी यहां पर हैपन होई थी सारी पॉपर मून होली लाइंड के जो एंसिस्टर थे उनके पास आ चुके थी जो एंसिस्टर होते हैं और वह कहता है कि मैं वेट कर रहा ह वो लिटरली काफी ज़्यदा पावफुल है और अगर वो चाहे तो वो लूफैंग को अपने इल्यूजन के अंदर ट्राप कर सकती है फिर चाहे लूफैंग कितना भी ज़्यदा पावफुल क्यों ना हो लेकिन उसके बात भी वो लूफैंग से दस गुना ज़्यदा पाइटन वीवर आरमी के अंदर स्वाइम क्वीन हाती है वैसी क्वीन को सब के सब काफे आता अच्छी तरीके से नीचे बो करके वेलकम करता है और वो सारी जो गार्ड होते हो भागते हुए क्वीन के तरफ जाते है क्वीन इन सबको इंग्णोर कर देती है और सीधा कि अधिन से पावर से नेचे इतना कुछ अच्छा भीन ही नहीं करती ती लेकिन जो लोग उसकी मुझे आपावर जितने होते थे वो थोड़ा इस्केट देढ이나 करती है तबी वो जो कमांडर होते हैं वो स्वैम किंग के तरफ देखती हुए कहते हैं कि तुम यहाँ पर क्या करने के लिए आयो मेरे कुछ जातक की पता है तुम यहाँ अभी तक बस दोई बार आयी हो पहली बार मुझे कॉंग्रेचुलेट करने के लिए जब मैं आका कमांडर बना था और सेकेंड टाइम मेरे किसी सोल्जर को पनिश करने के लिए तु इस बार क्या मेरे वापी से किसी सोल्जर ने लाइन क्रोस कर दिया क्या तुम किसी और सोल्जर को वापी से पनिश करना चाहती हो तब भी वो कमांडर कहता है कि अगर मेरे किसे soldier ने ऐसे कोई गलती कर भी दिये तो तुम मुझे डारेकली बता सकती हो यहाँ पे हमेशा आने की जरुवत नहीं है तुम्हें personally मैं उसे खुदी पनिश कर दूँगा जो swim क्यूं होती है वो कहती है कि नहीं ये बात नहीं है उसके सामने वाला जो commander था उसका नाव fire polishing गूट था तबी fire polishing गूट था अच्छा ये बात नहीं है तो तुम किस issue के बारे में मुझे बताना चाहती हो तबी जो swim क्यूं होती है वो से सब कुछ radial के अंदर बताती है कि उसके soldier army के अंदर एक warrior है जिसका नाम चैंग मू है जो कि उसके पास ऐसे आया था और उसने लू फैंक के बारे में काफी कुछ बताया उसकी सारे की सारी स्टोरी सुनने के बाद जो fire polishing हो था वो भी काफी अदर शौक हो जुगा था कि मुझे स्टार्टिंग में इस सारी चीजे काफी अदब वाही आची लगी थी और मैंने सुचा कि ऐसे कैसे हो जकता है इतने लंबे टाइम से आउटसाइड वर्ड से कोई भी अंदर नहीं आया तो अभी अचानक से ऐसे कैसे हो गया लेगिन तभी वो जो वाजर था उस नाम का एक चोल्डर तो है रुको मैं देखता हूँ मुझे फॉलू करो इसके बाद फायर पॉलशिंग वूब आगे चले जाता और उसको फॉलू करते हो इसके पीछे चले जाती है इसके बाद हम लोगों को देखने के लिए मिलता है क्योंकि जो फायर पॉलशिंग लोडी के ओपर फोकस करके बैठा हुआ था वो अपने शीवू विंक्स के बारे में पढ़ने के कोशिश कर रहा था इसी के साथ साथ वुकी टावर के अंदर लूफ एंगे काफी सारी ब्लेड टेकनिक सीगे ती और उसी के अंदर से एक ब्लेड टेकनिक का ना उसने नाइ लूफ एंग को दो काफी दा पाफुल रिपल्स फील होता है जो कि उसके तरव काफी दा तेजी से आ रहे थे कुछी ठाइम के बाद दो बिंग जो होता है वो उसके सामने आगे खड़े हो जाती जिसके अंदर एक काफी दा ब्यूटिफुल से वोमें थी और दूसरे उसक सब्सक्राइब करके वो समझने आ रहा था कि अचानक से वह एक औरी से एक सोल्जर को देखने के लिए इस तरीके से यहां पर क्यों आएंगे और अभी तक लूफ एंग ने इतना भी कोई बड़ा काम ने कर दिया था कि लूफ एंग का स्टेटस इतना बड़ा हो चुका हो कि लूफ एंग कमांडर के साथ इस तरीके से बात करें अभी तक यह चुटे मूटे कमांडर है इन लोग को पता नहीं कि लूफ एंग ने वो की टावर के अंदर से जिन बैच को हासिल कर लिया है तभी इस पोर्स था इनके आने का यह काफी अधा पाफुल था और यह इतन इनके अंतर किसी के अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी कि लूफ एंग को छूबी सके लेकिन वह चुटे मूटे कमांडर से अभी तक इन लोग को लूफ एंग के बारे में नहीं पता था और लूफ एंग जैसे किसी नॉर्मल सोलडर को मारना तो उनके बायाद का काम था वो इसने हमें ग्रीड भी नहीं किया यह जो औरत थी इसका थोड़ा सा इगो हट हो गया था कि नॉर्मली सोल्डर जो होता है वो उसके आगे पीछे गुमता है लेकिन स्वाइम को देखने के बाद भी तो लोग फैंक ता हो काफे दा एटिट्यूड के साथ खड़ा था और य जनरल से इनका सबसे बड़ा स्टेटर साइस इस वर्लड उफजी के अंदर आफटर इसमेजश्ट्य तो जिन्दा नहीं तो रिपनेट लिए चार जनरल पुरी के पूरे वर्लड उफजीन को चलाता है इसकी बात फॉर फायर पॉलिश्ञ वो जो हता है वो लूफ हैं के त पाफिए पावर्स थी यह अराम से कोई भी और पास कर सकते थे लूओ फैंग को मरवाने के लिए अगर वो किसी भी तीस से लूओ फैंग से उफेंड होता है लेकिन इन्हें अभी तक घंटा भी पता नहीं था कि लूओ फैंग अल्रडी उन्से लाग गोना उपर का स्टेट को भी नहीं पता कि लूओ फैंग ने वुकी टावर की तास को कम्प्रीट कर लिया है और उसे जिन टाइटल भी मिल चुका है इवन था इन सब चीजों को पब्लिक कलाइस करें वर्ड ऑफ जिन के अंतर कि वह इस जादा पाफुल ऑठेरिटी क्लेम करता है और इवन इस तो आटोमेटिकली जो लूओ फैंग क्यों आथरेटी है वह इन चार जनरल्स के बराबर में हो जाएगी या फिर इनसे भी जादा उपर हो जाएगी लेकिन लूओ फैंग भी मना कर देता है उनको इस पारी में किसी को भी बताने के लिए लूओ फैंग नहीं सारी चीज़ से आया है वह उतनी शांती से चले जाए वह यहाँ पर कुछ ज्यादा चेंजिस क्रीट नहीं करना चाता था वह अपनी प्रेजन्स ज्यादा शोर नहीं करना चाता था इसके बाद जो स्वैंग की होती है वह लूओ को देखते हुए कहती है कि हमें इसे बात करने की कोई ज पनिश करेंगे और यह हमारे वल्ड ऑफ जिन के लिए काफी बड़ी और काफी अधा बैट निउस हो सकती है लेकिन अगर यह सारी बाते जूट निकलती है उसके बाद भी हमें इसे बस छोड़ा बड़ा पनिश करना पड़ेगा क्योंकि यह हम लोगों से थोड़ा बहुत काफी अधा जेट देती से पैशा आया है मतलब एक तरीके से थोड़ा बहुत इगोस्टिकली और थोड़ा सा डिस्रिस्पेक्फुल मैनर के अंदर सड़नली लूफंग देखता है कि एकदम से उसके उपर अटाइक कर दिया गया है एकदम से उसके लिउजन के अंदर डाल भी बात किये या फिर बिना किसी चीज के डारिकली उसके उपर अटाइक कर दिया बिना उसे वांड किये सड़नली लूफंग होता है वो वर्ल्ड ऑफ जिनकी पाउस को ट्रिगर करता है एकदम से आसमान के अंदर से एक जोर की आवाज आती है और लूफंग जोर से चलात होता है एक जोर का बैंग साउंड होता है और वो जो इलूजन था पूरी तरगी से खतम हो चुका था जो फायर पॉलेशिंग और स्वाइंग देखते इस चीज़ को तो पूरी तरगी चकीत हो जाते उनको समझने आ रहा था कि यह इन्होंने क्या कर दिया लूफंग उनकी जाइंट पाम होता है और जैसे ही वह पाम उनके उपर गिरता है उनको ऐसा फील हो रहा था जैसे कि पूरा पूरा वर्ड उन्हें जमीन के अंतर गारने की कुशिश कर रहा हो और वो पूरी तरह की दिफैंसले सो चुके थे उनको भरूसा नहीं हो रहा था कि ऐसे कैसे हो स और वो जोड़ से चिलाता है get out asshole इसके बाद हम लोगों देखने के लिए मिलता है fire polishing वो और वो ब्यूटीफुल से लीडी होती है spring swim वो थोड़ी से पीछे उड़ती हुए जाती ही लोगों के आवाज के कारण और एकदम से heaven के अंदर से हम लोगों कुछ change देखने के लिए मिलती है जो कि इन दोनों को पुरीतर के से बांद देती है इस वाग fire polishing वो और वो जो पावफुल है अभी उन लोग को एक चीज़ कंफर्म हो जाती है वो लोग सूचता है यह बंदा जुरूर भाहर से है क्योंकि अगर यह एक eternal true God है तो इन लोग को पता होना चाहिता है वैसे तो एक eternal true God है या नहीं यह बस एक eternal true God ही बता सकता है लेकिन यह लोग इस इसको इ पर आज तक उन्होंने लोग फैंग के बार में कभी कुछ नहीं सुना इसका मतलब यह जो बंदा यह पूरी तरह किसा अनोन था उनके लिए तो ज़रूर यह आउटसाइड वर्ल से ही आया है इसके बाद जो लोग फैंग होता है वो दो कदम आगे चलते हुए जाता है और जो स्वैम की होती है वो लुफैंग के तरफ देखती है और कहती है कि तुम कौन हो करके एक लॉफैंग चाहता था उनको एक सेगंड में मार सकता था यह लोग थोड़ा सा टाइम पास करके जलदी चलदी एक मैसेज जनरल को भेजना चाते थे इस्ट आर्मी के लोग लगत हरमने सनो है वो भी इस्ट आर्मी कैम के अंदर ही होगा और जैसे उनको यह मैसेज बिलेगा वो जल्दी जल्दी यहाँ पर आ जाएंगे और अगर वो यहाँ पर आते है तो लोग फैंग को जल्दी जल्दी पकड़ सकता है अभी सडनली एक डोर हम लोग को अपीर होते चरे मिलता है घृत के अंदर और इस ट्रदी पर केंदर यहाँ पर निल कर जाते है और अपना शो करते हैं के ऐसा जैसी जनरल हैरम पर उन्य आता है विएसरा जैसे ही थे तो इन्होंड देख़ती की इसे स्टेक्राइब नींट तर पर जोपनेश इसे दूहाएं पर वे बन बंदे बन ब Dorothy कहें से सुप्विंढ वहां या वहां दिखते ही स Giris पिर शौक हो जाते क्योंकि उनको लगाता कि यहां पर आते हैं लोव फैंग से फाइट करना स्टार्ट कर दें क्योंकि लूफ है गुस्बैटिया है जो स्वाइम की होती है वो जन्रेल है मिलकी वे यह स्पाय है यह गुस्बैटिया है यह जरूर आउटसाइड वर्ल्ड से है आपको केरफूल रहना पड़ेगा इसके भैका हुए मैं मत आईए और इसके बातों के ऊपर बरुसा करने के बिल्कुल कोशिश में बद करना यह बस दिखने में एक ला मास्टर है लेकिन यह काफिए पाफुल है यह बाद जो जहने में इसनों होता है वह काफिए गुस Allah क्या करना छिए और रही बात एक लुडंड मिलकीव है तुम ऐनके सामने बात करने के लिए क्या तुम्हें पता खेकी है इनके सामने आके होप करो कि यह तुम्हारी जानना ले इसके बाद जैसी स्वांकिंग और फाय पॉलिशिंग वो लू फैंग के तरफ देखते हो पुरी तरह शौक हो जाता है क्योंकि उनके जनरल जो कि सबसे जादा हाइस्ट पोजिशन पुरे के पुरे वर्ल्ड ऑफ जिनके अंदर हो पुर्ड करते हैं वो लू फैंग को लॉड कहके पुकार रहे थे उनको भरूसा नहीं हो रहा था कि पुरे वर्ल्ड ऑफ जिनके अंदर सबस्यादा हाइस्ट पोजिशन तो जनरल कि होती है तो यह पंदा है कौन आखिर में जिसे जो हमारे जनरल है वो भी इतना रिस्पे दोनों को नहीं पता होगा लोगों को देखने के लिए मिलता है जो जनरल है अपस में दूसरी के साथ बात करने लग जाता है लेकिन यह दोनों क्या बोल रहे थे इसके बारे में एक वर्ड भी जो यह जो स्वाम किंग और फायर पॉलिशिंग वह यह सुनने ही पाते और न यह लॉड मैंने आपको कहा था कि आप अपने अपने को पब्लीकलाइज कर दीजे अगर आपने अपने टुसरी टूर्व को पबलीकलाइज कर दिया तो आप एक सील्ट भी होने कमें के नादे कोई पूरे की पूरे वर्ड ऑप जिनके अंदर आपको डिस्रिस्पेक्फु वाले वर्ड ऑफ जिनके दो ट्रू वार्ड ऑफ वाइड स्पेस लेवल के जो लोग है वो कुछ भी नहीं है अगर लूप चाहता तो वह आराम से उन्हें मार सकता था और लूप को कोई भी नहीं वह दूसरे मतलब आउटसाइड वर्ड का कुल क्रियेचर है और हमारे इसके अंदर बैटिया और वह इवन इस चीज़ को प्रूफ करने के लिए अपनी जान तक देने के लिए तायर था जैसी जनरल है नो मिनियस नो इन सब चीजों को सुनता है तो इन सब चीजों को पुरि अपसाइडर मतलब एक गुजबेड को कभी भी जिन टाइटल से सम्मालित नहीं करेंगे डैपनेटली लूफएंग ने सारे टास कंप्लीट कियोंगे सारे टेस्ट पूरी तरगी से पास करने के बाद पूरी तरगी से ऑथनिकेशन होने के पाद ही इस मैजस्टी ऑफ गोल दाता है कि चैंग मूँ चैंग मूँ चैंग मूँ चैंग मूँ माश्टर है जो कि बिलॉंग करता है वो समझ चुका था कि इन सब चीजों की वीच्छे पपर मूं रिल्लैंड है उन्होंने सुचा था कि कोई भी ऑकाद नहीं वर्ड ऑफ जिन के अंदर और वह थोड़ी पुरे परपुम हुली लैंड का नाम और निशान मिटा दूँगा वर्ड ऑफ जिन से परपुम हुली लैंड ने बार बार अपनी लाइन को क्रॉस किया था और और अगर आज उसके पास कोई टाइटल नहीं होता वर्ड ऑफ जिन का तो आज वह पूरी तरग से सेकंड के अंदर मार देते और यह काप यह खजरनाक सी बात हो जकती थी वह तो अच्छी बात के लोगों को अल्रीड जिन टाइटल मिल चुका था क्योंकि जो स्वाम क्यों थी वह लोगों के उपर इल्यूजन परफॉर्म कर रही थी तो लूप पूरी तरिके से मर जाता इवन लूफेंग वापिस से रिकागनेट भी नहीं कर पाता मतलब लूफेंग को दुबारा जिन्दा करने की कोई पॉसिबिलिटी जी नहीं थी और अगर लूफेंग सच्छी में ऐसी किसी प्रॉबलम के अंदर फस जाता तो लूफेंग के पास बस एक ही चांज बचता म और कम से कम उसकी एक बॉड़ी डिश्ट्रॉइगी तो दूसरी बॉड़ी जिंदा तो रहे कि और वो टाइम रहते अपने दूसरी बॉड़ी को आप इस रिकागनेट कर सकता था लेकिन इन सब चीज़ों के अंदर एक चीज़ यह होती कि वह जैसी अपने बॉड़ी को ड ज्यादा पाउफुल होता है यह पलक जपकते ही लूफएंग को अपने इल्यूजन के अंदर ट्रैप कर लेते लूफएंग को इतना टाइम भी नहीं मिलता कि लूफएंग अपने आपको इनके इल्यूजन से बचा सके या पर अपने आपको सेट डिश्रक कर सके इसी के ब बोलने ही वाला तो तब ही लूफएंग उसको बीच में टोक देता है और कहता है कि तुम्हें कोई जरुवत नहीं की साइड लेने की और ज्यादा चिंता करने की कोई जरुवत नहीं मैं ज्यादा एक्स्रीम नहीं जाने वाला मैं इनकी जिन्दगी नहीं लेने वाला मैं इस तरीके के methods को देखने के साथ जो हरमनियस नो था वो काफ यह था चोड़ा सा शौक था वो सूच रहा था कि लूओ फैंग को बस कुछ ही टाइम हुआ है इस टाइटल को गेन करने के बाद लेकिन उसके बाद भी लूओ फैंग के methods है इन लोग से दील करने के वो काफी अधा professional टाइप किया इसी के बाद जो लूओ फैंग होता है वो जनरल को कुछ बताने लग जाता है और वही दूसरी तरफ हम लोग को वो दोनों देखने के लिए मिलता है मतलब वो स्वाम कुइंग और दूसरी तरफ वो दूसरा कमांडर यह दोनों एक तरफ आज कौन सा मूले के आई थी तुम एक नमर की पनूतियों करके इसी के ज़ए जो स्वाम की होती है वो कहती है कि बस तुम्ही मुसीबत के अंदर नहीं हो मैं भी काफी बड़ी मुसीबत के अंदर हूँ और इसी के साथ हो कहती है मुझे क्या पता था कि यह जो बंद से मिलेंगे कुछ इस तरह के से और आपस में बात करके कुछ ऐसा डिसाइड करता है कि इनको लगता है कि जो जिन डाइनेस्टी है वो तो आलड़ी काफी अधर टाइम पहली ही खतम हो चुकी थी लेकिन फिर भी काफी सारे लोग ते जो कि हिस मैजर्स्ट्री आफ गोल्ड करता होगा लेकिन यह जैसे तैसे करके अपने आपको जिन्दा बचा के लेकर आगया वर के अंदर से लेकिन इन सब चीजों की बात नहीं है अभी पस इस चीज़ के बारे में सोचो कि यह जो नियूज है यह स्प्रेड ना और साथी साथी जो बंदा है यह हमारी जान ना इसी के कुछे टाइम के बाद हम लोगों को देखने के लिए मिलता वह जो जंडरल होता है वह उन दोनों के पास जाता है मतलब स्वाइम क्विंग और उस फाइप पालिशिंग के पास और दोनों की तरफ देखती हुए कि तुम दोनों को अपने आपको काफी ता खुश न यह है कि आज तक तक तुमने जितने भी मिलेटरिकल क्रेडिट्स कमाया है और जितने भी ट्रैजर्स है तुम्हारे पास वह सारी के सारे तुम्हें लौड मिलकीवे को देने पड़ेंगे ऐसा पनिश्मेंट जैसी वह इस चीज़ को सुनते हैं उनकी आखे फटी फटी रह कर ता की आखे परने राखंब दिया हूं और जोका प्रेजिस प्रवुशंट कर वोडोरे स्पेस्टा नहीं था इनके पास कोई दूसरा मैठर नहीं था मतलब इनके लिए तास्थ नाम की कोई कोई चीज तो होती नहीं थी जिसको पुफार्म करते हुए यह मिलेटरकल क्रेडिट्स कमा सके और ट्रैजर्स वगेरा पा सके यह सब इनको काफी दा मुश्किल से मिलता था इनकी काफी दा पुरानी मेहनत के कारनी मिलता था और आज उनका पुरा को पुरा बेसी लुफएंग ने चीन लिया था उनसे एक तरीके से लुफएंग ने धन दौलत पैसा अमीरी सब कुस इनके स्टेटर्स वगेरा सब चीनने के बाद उनको रोड पे लाके रख दिया था वो भी नंगा जो जनरल होता है व उसके मदश से वी जो स्वाम क्रीम और पॉलिशिंग बुड़ोता है वो कहता है कि नहीं नहीं हम सब कुछ देने के लिए ताया रहे तब यो लूफएंग के तरफ देखता है और कहता है कि लॉट मिलकी वे आपका बहुत-बहुत धन्यावाद हमारे उपर इस तरह की क्रि कर रहे थे जो कि बिल्कुल भी नहीं करना चाहते थे इनकी मजबूरी थी अगर यह ऐसा कुछ नहीं करते तो डेफिनेटली इनकी जान तो वैसी भी जानी वाली थी मतलब अभी इन लोग को समझ नहीं आ रहा था कि इनको करना क्या चाहिए मतलब यह एक तरीके से रो भी इक तरीके से उनको कुटा बना करक दिया है और एक तरीके वह अभी कमांडर तो है उनके पास उनका स्टेटस तो उनको सारी के बाड़ती फाइंग के अंदर अपने सारी कि सारे ट्रेजर और सारे के सारे जो contribution पॉंट दोता है वो लुफ के अकाउंट के अंदर transfer कर देता है और सारे के सारे ट्रेजर को यहां पे छोड़ने के बाद यह दोनों के दोनों से उनको थोटे मोटे मिलते रहते इसके तो वो न सारे क्राइट को ओं करते रहते लेकिन कमांडर जैसे जो हाइपोस वाले लोग उन लोह के लिए कोई पर वह बहुत बढ़ी बात दूआ करती थी क्योंकि डेफिनेटली उनको मिशन वगेरा नहीं मिलते तो उनके लिए पैसे कमाना डेफिनेटली एक बहुत बढ़ी बात है और गाइस मैं आप लोगों बता दू इवन यह जो जनरल जै इन लोगों के पास भी अंडलिमेटड अ इतने आधा पावफुल होते हैं कब कि उससी को खरीद लेते लेकिन इनकी भी आउकाद नहीं थी उससी को खरीदने के लिए तो डेफिनेटली इस वोल्ड अफिन के अंतर कासी सारी चीज़ है जो कि जनरल लेवल के लोग है यह लोग भी उससारी चीज़ को परचेस कर सकत है लेकिन इस सारगासार जो वोल्ड ऑफ जीन है जैसे कि मिलेटरिकल क्राइडिट और लूग फैंग ने क्योंकि लोग के लिए चीज़न चुका है और डेफिनेटली यह इस चीज़ की जो कर जाया फिर इस चीज़को आपने पुरे लाइफ टाइम कभी हील नहीं कर सकते इसी के साथ जो लूग फैंग था वो स्माइल कर रहा था क्योंकि उसको अपने डिसीजन के उपर काफी दा प्राउड फील हो रहा था कुछी टाइम के अंदर जो जैनरा है और एक हाल के अंदर एंटर करता है सद्लि उसके सामने का पुरा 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 जो नसारा होता हो पुरी तरुक जैन्ज हो जाता है एक फिगर उसके तरफ आता है गोल्डन लाइट के साथ एक्शली गाइज मेलेटर कर पॉइंट वह जगा है जहां पे लोग अपने कॉंट्रिबूशन पॉइंट को एक्चे को एक रिंग देखने के लिए मिलती है यह रिंग वो लोगों को दे दिता और खहता है कि लौन मिल की वे इस रिंग को पॉंट रिंग भी कहा जाता है और जब तब आप इस वर्ल्ड ऑफ जिन के अंदर हो आप कभी भी इस रिंग के तुरू डारेक लिए मिलेटरिकल आम पहुँच जाएगा वर्चिलिया रिंग होती है यहा के लोगो वंक्ने हादों के अंदर आ जाती है इसके बार लोगोवें उस फिगर के सिटे और कहता है कि मुझे वह सारे वार्यहस के बारे में और उन सारे लोग मास्टरस के बारे में जिन्हों fly ने इस जोॉन किया है इ एक इंडीड एकूरेट मैठर जिसके तुरू आप किसी भी परसन के आइटनेटी को रिक्रोकनाइज कर सकते हो इसके पाद हो कहता है कि लॉड मिल की वे के पास इनफ मिलेटरिकल ऑठरीटीज है इस रिक्वेस्ट को एसेस करने के लिए इसके पाद हम लोगों को दिखने के पूरी तरकीसे भढ़ जाती है लोगों युसको देखते हूँ वो एक फिर शॉप हो जाता है वो कहता है लखीली बस तीन एराज होए और तीन एराज के अंदर इतने सारी लोग आ चुकए हैं कुछे टाइम के अंदर जो लोगों होता है वो सामने वाले स्क्रीन के अंदर नाइटेसिक उन्यूवर्ब मास्टर को मारने के बारे में सोचने लग जाता है लेकिन कुछी टाइम के लुफएंग के दिमाग के अंदर एक ठॉट आता है कि अगर अभी लुफएंग इन 96 उन्यूवर्ब मास्टर को मार देता है तो वो शायचे पर पमू हुली रान वालों को अलर्ट कर देगा जिसके बदे से नेक्स्ट उन्यूवर्ब मास्टर को यहां पर नहीं भीजने वाले क्योंकि उनको पता चल जाएगा कि लुफएंग को जुरू कोई सुप्रीम ऑठरिटी मिल गई है कुछी टाइम के अंदर सीन चेंज होता है हम लोग को लुफएंग लुफएंग हां के अंदर मुंटी हिलाता है स्माइल करते हुए लुफएंग उन्हें यह बता चुका था अल्रेडी कि यह सारी ऑठरिटी उसे हुकी टाउर के मिशन को कंप्लीट वरने के बाद मिलिया है इसके बाद लुफएंग यह भी खहता है कि यह जो पपल मुन हिल के होते इस पार इन लोगों ने तो हद बार कर दी मैं अपना बदला इन से कुछ भी करके लेके रहूंगा लेकिन मुझे लगता है कि यह लगबग लगबग खतम होने वाला है और कुछी टाइम के अंदर थर्ड एरा स्टार्ट हो जाएगा और अगर मैं अभी कुछ करता ह हो तो यह लोग थर्ड एरा के अंदर किसी को नहीं भीजेंगे लेकिन अगर मैं कुछ एक दो साल का वेट कर लेता हूं तो थर्ड एरा स्टार्ट होने के बाद यह लोग और भी अपनी उनिवर्स मास्टर्स को वहाँ पर भीज़ देंगे जिसकी कारण उनकी जो उनिवर् मनाऊंगा और सब के सब लोगों को एक भी बारी ममार दूँगा जब प्राइमिल चौट सिटी लीडर को सुनते है तो उनकी फेस की उपर एक स्माइल आ जाती है वो कहता है यह काफी अच्छा एडिया है क्योंकि फर्स्ट युनिवर्स एरा के अंदर उन्होंने कुछ बै अधे लोगों को आप भेज चुके होंगे और अगर हम थर्डी उन्होंस एरा के अंदर अपनी इस चाल को चलते है तो डेफिनेटली हम काफी यूज नंबर के अंदर पॉपमून होले लैंड वारे लोगों को मार सकते हैं इसी के साथ जो प्राइमिल चौसिटी लीडर होत सकते हैं और इन सब लोगों को मानने के बाद जब इनके इतने सारे लोग मर जाएंगे वर्ल्ड ऑफ जिनके अंतर तो डेफिनेटली वह काफी यदा कमजोर बन जाएंगे और उन्हें इतने सारी यूज उन्यूर्स माश्र वापी से प्रेडियूस करने के लिए प्राइम तक हम इन सब लोगों को रूल कर रहे होंगे और डेफिनेटली वह हमें कभी भी पीछे से पकड़ने ही पाएंगे इसके बाद और पूरी के पूरे यून्यूर्स के उपर बस यूमैनिटी का राज हो जाएगा इस साथ हम यूमन्स के पास लगबग लगो बिलिय प्रिजम रेस अगर वह इतने सारे लोगों को मार दिता हैं सब लोग रेस तो इसके बाद यो काफी यह हो जाएंगे जिसके बाद इन्हें अपनी काफी सारी टेरिटेरीश को चोड़ना पड़ेगा और फिर वह सारी की सारी टेरिटेरी यूमन रेस के अंदर आ जाएगी और उसके बाद यूमन रेस जो है वो वन आप दो मोस्ट पावफुल रेस बन जाएगा पूरे के पूरे और उरिजिनल यूनिवर्स का जो लुफ हैंग होता है वह आपिसे हम लोग को वर्ल्ड ऑफ जिन के अंदर देखने के लिए मिलता है वह वह अपनी वह जो मिलेट्र को सकता हूं फैवं कहता है की जलिच जलती वर्ल्ड ऑफ जिन के ऐसें वह फैंक करो इसी के बाद वह लोगी से कहता है की मैं आपको बहताना चाहूंगा कि यह जो छो मिलेट्रिकल पॉन्ट ग Tib хотел को ऑसेस कर जाकता हूं अगर आपको कोई भी इंफिपर्मेशं चीने तो आ होता है अच्छा चलो ठीक है मुझे पहले देखना है और इसी के साथ जैसी वह जो फिगर होता है वह कहता है कि लॉड मिलकी वे आपके पाथ 6,615,000 है और आप एक हाई उटरी पोजस करते हो तो आप कुछ भी खरीद चकते हो इसी के बाद वह कहता है क्योंकि आप हाई उट होता है वह इस रिंग के अंदर तुड़ार झाल जागता है और उसको पता चलता है। उस रिंग के आंदर काफी कुछ पढ़ड़ा हुआ था जिसके आर्मार्स वैपन मशिन टाइप वैलेवंब्ल्स और काफी सारे आप गोल्डी पावर्स और कर सकते हो इस सारा का सारा ज सब्सक्राइब का था जो कि छोड़के गए थे कंपंजेशन के रूप में जो फैंग होता है वह इन सारी आर्मर्स और यह जितनी भी चीज़े थी इन सारी के सारी चीज़ों को बाहर निकाल देता और कहता है अगर मैं इन सारी चीज़ों को एक्षेंज करूंगा तो मुझे क हालत हो जाती हो कहता है मैं एस मैंने एक्सपेक्टेड किया था इसकी जो कीमत है और अभी इतने पैसे से तो मैं कुछ भी खरीच जगता हूँ लेकिन से देखा जाए तो इन सब लोगों को मिलाने के बाद भी जो वोकी गौट की कीमत होती है यह सथोड़ी सी कमी है इसी के के से उन लोग में उस लोग को पनिश किया जिसके मैं आप लोगों पहली पताया था क्ये जो स्वायम किंग और यह थे यह मिलेटिक कमांडर मिलेटर स्ब्षक बनने से पहली नहीं सारे के सारे मिशंज मिला करती है जिसके टूर यह पॉइदस को यकिन एक możli है यदि आप ब बांडर बने इसके बाद जितने भी इनको मिशन मिलता हूं सारे बंद होता है अब इसके बाद आपके साथ आप जतने भी वो भी फ्री के अंदर लेकिन अगर आपको कोई वैलिवेबल चीह है या फिर कोई भी हतियार वतियार चीह तो उसके लिए आपको मिलेटिकल क्रेडिट्स की दरुवत पड़ेगी इसके साथ लुफ एंग कहता है कि मुझे सबसे पहला लिस्ट दिखाऊ मुझे मैंनियों दे तो कुछे टाइम के बाद एकदम से उसके दिमाग के अंदर एक फॉट आता है कि अगर वो इतने सारे सुप्रियम प्रूट रैजर अगर और उरिजिनल यूनिवर्स के अंदर लिके जाएगा तो क्या वहां का बैलेंस नहीं बगड़ जाएगा तो इसने सारे सुप्रियम यूनिवर्स है वह कोई नहीं कोई स्ट्रिक मैठर यूज करें इसलिए जो फैंग होता है वह थोड़ा बहुत सूचता और फिर शूचता है नहीं मुझे ऐसा कुछ नहीं करना चीए मुझे एशन्ट जिवलाइजेशन से इतने सारी चीज़े वापिस नहीं लेके जानी च साथ से देखा जाए तो फैंग को थोड़ा बहुत ट्रेजर तो लेके जाना चीए तो इसलिए जो फैंग होता है वह लगवग लगवग हंड्रेट सुप्रीम ट्रूट राजर्स को वापिस लेके जाता है और सुचता इतना लिमिटेड होगा और वैसे भी लोपेंग सुचता है कि उनके कुछ पॉपरेशन जलाओं होता है और यह सारी साथ के बारे में फोड़ा टाइम लोफंग सुचता है लिकिन फिर वह एट एंट हंडे ट्रू ट्रेजर वाल्यूबल को खरीदी लेता है जो सो वैल्यूबल सुचता है कि इन में से कुछ वह अपने शोर करिने के बाद लूफंग के पास अभी 47 मिलियन से मतलब कुल मिलागे उसने बस 3 मिलियन को कर्च किया था लोग को लूफंग के अंदर देखने के लिए मिलता है जहां पे वह अपने शीव के उपर स्टडी कर रहा था यह रिमोट ओशन लूफंग था और दिस ही वह अपने शीव के उपर स्टडी कर रहा था सड़न उसे कुछ पता चलता है वह कहता है मुझे समझ आ गया यह जो थर्ड लेवल है यह काफी है और जो नॉर्मल ग्रेट विंग्स है वो शीव के थर्ड लेवल को तभी समझ सकते है जब वो डूब लेवल के उपर पहुँच जा है ल लूफेंग उन विंग्स को कंट्रूल करने लग जाता है और जैसी लूफेंग इन विंग्स के अंदर अपनी एनरजी मतलब गोल्डी पाव्स को डालता है सरंदी उसके अंदर से एक लाइट ग्लीम होने लग जाती है और काफी सारा फॉक जो होता है वह फैलने लग जाता लुह फैंग इसके अन्जर और वी जादा पावर डालने की मुछिछ करता है वह और बीन्सकी पावर को बशोकिता है और इसको करने की कुछिछ करता है वो देखना चाता कि इसकी कितनी फैस करते हैं लब winter इसने ज़्यादा पाउर्स को जील सकता है और यह कितने ज़्यादा एरिया तक फैल सकता है कुछी टाइम के दो लूफंग को पता चल जाता है कि चीज़ कैसे काम करती है लूफंग कहता है कि यह वन ठाट ऑव वॉइट स्पेस है एक सिंप्लिफाइड वर्जन है वन ठाट वॉइट स्पेस का लूफंग काफी एदा खुश हो चुका था कि एवन यह सिंप्लिफाइड वर्जन था यह भी काफी ज्यादा कॉंप्लिफाइड और काफी एदा पावफुल्टा किसी भी डोमेंट टाइप सुप्रियम टूट्रेजर से लूफंग सूच रहा होता है कि वो अपने इस यह जो नई अचीवमेंट है या फिर यह जो भी नई चीज उसने सीखिया है जोकि वन टॉर्ड वोई स्पेस का सिंप्लिफाइड वर्जन है यह इसको अपने हिसाप से क्या नया नाम थे वह यह सारी चीज़ें सोची रहा होता है तब ही सीन चींज होता है ह हम लोगों को देखने के लिए मिलता है जहां पर लू यह जूटेंग हो ता यह दोनों के दोनों गए थे यह अभी तक नजर क्यों नहीं आ रहे यह कहा खायब हो गये क्योंकि उन्होंने Swam King को वापिस जाते हुए नहीं देखा था और साथ ही साथ उन्हें लोग फैंग के मरने की भी कोई न्यूस नहीं पता चली थी एक्छल में गाईज यह लोग पपल मून हुली लैंड से थे और यह दोनों की दोनों जो सोचते हैं कि अभी हमें कोई भी न क्या जवाब देंगे जहां पर मून हुली लैंड का सीन दिखाया जाता है जहां पर जो काफी ज्यादा उससे में होता है वह अपने लोगों से पूछते हैं कि क्या अभी तब कोई न्यूस क्यों नहीं मिली मुझे लोग फैंके मरने की तभी हो कहते हम कुछ भी नहीं कर सक कर सकते हैं और रही बात उस पर्षन की जिसके साथ हमारी सब्सक्राइब के अंतर वह अभी अपने अपने आपको सेड़ बिश्रक कर सका है इसलिए हम यह भी नहीं बता सकते कि स्वाइम क्यों आर्मी के अंतर वापी से गई या नहीं गई है रंदी जो काफी है तो शॉक ह हो जाता है और इसी के साथ उन्हें का प्यादा घुसा भी आ रहा होता है क्योंकि उनके लगबग लगबग सौसी भी जादा यूनिवर्स पार से जो कि अभी भी उस वर्ल्ड ऑफ जिन के अंदर लेकिन उसके बाद भी लोग वहाँ पर कोई भी इंफॉर्मेशन के दर नि भी अलाइव है इसका मतलब भी अभी तरह नहीं मरा वह अभी बिसन्दा इस चीज़ को सुनने के बाद हो होता है कि हमारी काफी यदा कमजोर उमतलब वह बस एक लामा शर्त तो जादा ट्यूवद नियूज इसको एसे नहीं कर सक्ता था वर्लड ऑप जिक यहाँ ख़र औ लूप नहीं मार पाई अब लूप नहीं चाहती थी उन्हें अभी कुछ भी समझनी आरह था वह सूच रहे थे कि लूप ने इतना असानी से वहां कि लोकल्स का तरस इतने आसानी से कैसे जीत लिया ज़रूर इन सब की पीछे कोई नो कोई रीजन जरूर होगा इसी तरके से गाइस वक्त बीटता रहता है लूप ने सुचा था कि परपर मुली लाइन वाले वापी से उसके उपर अटाइक करने के खुशिश करेंगे लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता और थर्ड एरा भी आ जाता है जैसी थर्ड एरा आता है लूप सच्ची में उतने सारी उनिवस मास्टर को एक ही बारी में मार सकते हो क्योंकि वह पूरी तरीके से पुरी के पर वर्ल्ड ऑफ जिन के अदर अलग अलग जगा हो कि उपर भिख्रे हुए रहेंगे और अगर उनमें से दो-चार जैसी मरना शुरू होंगे पाकी के उनिवस म सब्सक्राइब करने के लिए तो हमें उन सब लोगों को एक साथ सोल अटैक से मारना पड़ेगा ताकि उनके पास कोई दूसरा चांस ना मचे जिन्दा बचने का इसी के बाद लू एक लंबी सास लेता और अपनी टीचर की तरफ देखता और कहता है कि मेरे उपर विश्व गये थे मतलब वल्ड ऑफ जिंद के अंदर तो इस बार थर्ड युनिवेसरा के अंदर लगबग लगबग सौ से ज्यादा युनिवेसरा अंदर जाने वाले थे सब्सक्राइब करना जिसके कारण ने वहां पर काफी सारी इंपॉर्मेशन और को निकाल लिया था और यह सा लोगों को बता हुआ कि आर्मी के अंदर भी सब लोग से लाइक नहीं हो पाते लगबग लिए लोग इसी तरीके से मारे जाता है लोगो बग लैन देखने के लिए मिलता है जहां पर जो बग लैन एंप्लेस होती है वह भी अपने काफी सारे लोग को इस बार इस वोल्ड लोग जा रहे हैं तो सुचते हैं कि हमारे बग आर्मी के अंदर से भी काफी सारे लोग जा सकता है और अभी वहां पर ज्यादा प्रॉब्लम्स बची नहीं है जिरी जिरी करके हम सब कुछ सौट आउट कर देंगे और यह हमारी लाइफ टाइम ऑपरचिनिटी है यह वाप जिनके हम उरिजिनल युनिवर्स के अंदर भी ज्यादा पावफल बनते जाएंगे तो बगार में के अंदर ज्यादा लोग अभी बचे नहीं हो गयते तो वह बस अपने तरफ से 20 को बेचते हैं लेकिन उनके लिए काफी बड़ा नमबर था क्योंकि वह अड़ेटी सब्स सेरी टेरी के अंदर भी जो श्याद बीमन एंसिसर होता है वह भी अपनी काफी बड़ी फोर्स को अंदर भीजने वाले थे वह सुच देते कि वह हमेशा से जो डीमन रेज होता है वह यूमन रेज से हमेशा ते उपर था लेकिन कुछ टाइम के अंदर सब्सक्राइब जो तो वह एक जोक नहीं बनके रह जाएंगे यूमन रेज के सामने और इन लोग अभी बस एक टार्गेट था कि यह लोग जादे साधा मशीन टाइप वैलिवल्स को अपने उरिजिनल यूनिवर्स के अंदर ला सके इसी के साथ जो स्पेस बीस एलायंस होता है वह भी अपने बहुत बड़ा जाइंट वर्पूल हम लोगों को रूटेट करते हुए देखने के लिए मिल सकता था सड़नली वह जो जाइंट वर्पूल होता है उसके अंदर से कुछ लाइट आती है बाहर जोके इन तीन एंसिस्ट्रल कोट्स के उपर गिरती है और यह दो तीनों की ती से ही आराम होगा इस टाइम के बाद हो जो थ्रेंट रिकॉर्ड होते वह अपनी आख को खुलते और वह एक दूसरी की तरफ देखते है तो वह काफी अधा डरी हुए देखने के लिए मिल सकते थे उन लोगों कुछ पता चल गया था जोकि काफी अधा बुरा होने वाला थ आपस में बात करता है कि लास्ट वह काफी था कंफ्यूस थे कि जो उरिजिनल माइंड है वह इनको क्यों उस जाइंट आपजेक के अंदर वहाँ पर गाइड कर रहा है लेकिन अभी उनको पता चलता है कि अगर उरिजिनल माइंड ने उनको गाइड नहीं किया था तो और काफी सारे countless great being already मर चुके होते इससे पहले वो वर्ड आप जिनके अंदर पहुचते और यही सारा रीजन था इन सारे चीज़ों के पीछे का और इसी के साथ एक new incarnation है अभी आने वाला है double face and sister god काफी डरे हुए थे जो information अभी उनको मिले थी उसके साथ वो सुचते है कि यह बहुत लंबे टाइम से था और एक पुरी के पुरे युनियो सुचन के अंतर ही सब्सक्राइब मुस्ट मिस्टीरियस है इसे काफी है मुश्किल है डिस इस्पेक करना मतलब आगे आके क्या होने वाला है इस सीज़ के बारे में इनको भी पूरी तरीके से नहीं पता था ल लो हमें जल्दी जल्दी पुरी के पुरे ओरी इंवर्स के अंतर सारे के साथ को बताना पड़ेगा इन सब्सक्राइब के बारे में वहीं हम लोग को लूप देखने के लिए मिलता है अपने स्टार्ट आवर के अंदर और उसी के साथ साथ वापे सिटी लीडर भी थे जो लिए मनी मन सूचते हैं जब यूज एक्स फाउंडर मरेते इसी के बाद उन्होंने सुचा था कि यूमेनिटी के ऊपर एक बहुत बड़ा यह आने वाला है मतलब डिजास्टर सा आने वाला है और साइच से जो यूमेनिटी है वह कहीं किसे कहीं तक नहीं रह जाएगी लि लोग यूस करने वाला थे इस थर्डिंगा अगनेशन आराइक के अंदर जिसके अंदर लगबग लगबग आधी से ज्यादा लोगों को मारने वाला था जो कि वर्ल्ड ऑफ जिन के अंदर जा रहे थे इसके बाद जो यूमेनिटी है उसको कोई भी बीट नहीं कर पाएग मतलब उस बड़े से जाइन्ट यूमनाइट आपजेक के सामने और इस बार स्टार टावर के अंदर भी काफि सारे लोग देखने के लिए मिलता है जब लूफएंग इन सारे लोग को देखता है तो वो सुचता है इस बार सच्ची में काफ़ी सारे लोग यहापे आप आए तरहीं सड़नली लूफएंग की निजर एक जगह पे जाती है जहापे तीन एंसिस्टर गॉड्स ख़ड़े थे मतलब एंसिस्टर गॉड्स कूल से तीन एंसिस्टर गॉड्स यहापे खड़े थे लोग को देखे क्योंकि इन लोग के बॉड़ी के अंदर से और निकल रहा था वह काफ़ीदा पाफूल था मतलब इतना पाफूल रहा था कि वह आराम से किसी भी ट्रू गॉड्ड लेवल के वारियर को सप्रेस कर सकते हैं त लोग दूर से इन तीनों की तुरों एंसिस्टर को ग्रीट कर देता है जिसके बाद यह लोग भी लोग के सावने आके अपने मुंडे हिलाता है मतलब दूर से और इसी के साथ धीरे-धीरे करके काफी सारे लोग की नजर उन एंसिस्टर गॉड के उपर जाती है और ऐसी ध कभी भी एंसिस्टर गॉड ऐसे बीच बीच में कभी भी टपक जाते थे तो हमेशा वह कोई नहीं कोई मैसेज लेके आते थे यूनियोर से कुछे टाइम के बाद जब काफी सारे लोग और यहां पर आ चुके थे इसके बाद जो एंसिस्टर गॉड होता है वह बोलना शु लोगो को कभी भी सोचा है कि यह जो इस बड़ा सा जाइंट लाइड लाइफ वाम है यहां पर क्यों लाया गया है या फिर इसका यहां पर क्या का मैं चुछ शुख हो जाते क्योंकि सब लोग को एक चीज पहले इन एंसिस्टर गॉड ने बताई थी कि इस सारी चीज़े बस इसलिए की जा रही है ताकि वह यूणिवर्स के अंदर के जितने भी लाइफ फॉर्म से उनको पावर्फुल बना सके ताकि वह आने आगे आने वाले मुसीबतों से भीट सके सब लोग इन सब चीज़ों के बारे में सोचे रहे होता है तब ही कहता है अगर पहले अगर को रोडों लोग मारे जा चुके होते मतलब जैसे कि आप लोग को पता होगा कि इस वर्ल्ड ऑफ जिनके अंदर एंटर करने का एक रास्ता होता है कि जब इसकी जो लेयर होती है वह कुछ वाइट से ब्लाक या फिर ब्लू होती तब आप अंदर जा सकते हो और इसी इसके कि इस वाइट ने सारे मैसेजिस नहीं दिये होते हैं तो डेफिनेटली काफी सारे लोग मारे जाते हैं इन सब चीजों के अंदर यह बाद हुआ एंसिस्टर कोड कहता है कि यह सारी जितनी भी चीज़े यह सारी चीज़े देखा जाया तो एक तरीके से प्लाइंड है इन स कि सारी चीज़े पूरी तरी किसे यौनिवर्ष के दारा प्लाइंड कि यह चीजों की गयी है यह जल्दी एक बहुत बड़ा के प्लाइने वाले हैंουμεतलब उन फॉनियोर्स ने छीज़े और किए धन्यूत तो तो यूनियोर्स होती है वो खुद अपने आपको जो चीजे रूल्स के खिलाब भी होती है उन सारे चीज़ों को भी करना शूरू कर देती है ताकि वो तुम सभी लोग को जिन्दा बचा सके तो तुम सब लोग यूनियोर्स के बच्चे हो और वो डैफिनेटली एक यूनियोर्स अपने मतलब बच्चों के लिए तो इतना तो करी सकती है जब बाकि सब लोग इस कयमत के बारे में है तो उनको थोड़ा सा भरोसा नहीं होता क्योंकि यहां पर काफी सारे सूपर पावर के अंदर मतलब बस दोई क्यों जो हुली लैंड्स है वह यहां पर यह जो वर्ल्ड है यह काफी दप है पुराने टाइम से करोड़ो और और नर्बू एरास बीच चुके होंगे और इतने सारे आरास के अंदर तो अभी काफी सारे हुली लैंड हो जाने चीए तो यहां पर आखेर बस दोई हुली लैंड क्यों है इन सारी चीजों के उपर सब लोग गौर करते कि किसी को भी नहीं पता था कि आखेर बस दोई हुली लैंड क्यों लूफिंग भी इस चीज से हामी भरता है कि अब इसना लादा लंबा टाइम हो चुका है और डेफिनेटल यहां पर क साफी सारे होली लैंड हुआ करते थे लेकिन वह सारे डिस्ट्रॉइब हो चुक है इसी केटस्ट्रॉफी के कारण और एड बस दोई होली लैंड इन सब चीजों को सर्वाइफ कर पाया है जितने भी ग्रेट विंग्स होते हो पुरी तरगी शौक हो जाते कि कि होली लैंड होगा है मतलब यह किस तरीके का कैटस्ट्रॉफी होगा मतलब किस तरगी कि कियामत होगी कि लग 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 इतने सारे होली लैंड को डिश्ट्रॉइ कर दिया और एंट बस दो ही होली लैंड जापे बच्छे होए होता है और वह कहता है कि काफी सारे उनिवर्स फॉर् पैदा रही है तो दूसरी तरफ इसके होगी जो कि सारी जीज़ों को को खतम करती है जिसको एक तरह के से डिस्ट्रक्षन का आ जाता है तो वह कहते है कि को नहीं है जिसको प्राइमली उनिवर्ड के द्वारा ब्रेट किया जाता है लेकिन यह जो लाइफ फॉर्म है यह कई हजारों करोड़ों मतलब कुछ यूनियोर्स एरास के अंदर एक ही बार ब्रेड होता है और यह एक लोता ऐसा लाइफ पॉर्म है जो कि खुझ इतना जादा पावफुल है जिससे इवन प्राइमल यूनियोर्स भी डरता है क्योंकि इसके अंदर इतने अधा पावर है कि इवन यह प्राइमल यूनियोर्स को भी पुरी तरक्ते डिस्ट्रॉय कर सकता है इस चीज़ को सुनने के बाद सबके सब एक बहुत बड़े सद्वे में चले जाते हैं मतलब प्राइमल यूनियोर्स जो कि सारे ल एक बार पैदा होते हैं यह पूरी तरकी से पुरी पूरी प्राइमल यूनियॉर्स को डिस्ट्रॉय कर देते हैं के बाद वो है भी प्राइमल यूनियूर्स बन जाता इस लिए जिसके बाद वह वापीश से लाइफ फ translig我們 극निेar करता है है और च्टंध प्रोशीडर करोड़ों और वो एर्वास पहले भी हुआ था लीविंग फॉर्म्स खतम हो गए थे बस दो ही हुली लैंड बचे और वापी से तुम सब लोग का जनम हुआ मतलब जितने भी उनिवर्स के अंदर जितने भी लाइफ फॉर्म से उन सब का एक बार दुबारा से जनम हुआ फाइनली अभी वापी से वक्त आ चुका है कि यह जो इनकागनेशन एरा यह खतम हो क्योंकि देखा जाये तो तुम सब लोग इस प्राइमल यूनिवर्स के बच्चे हो इसलिए जो प्राइमल यूनिवर्स है वो अपने आपको डिश्ट्रॉइ नहीं हो नहीं देना चाहती और साथी साथ वो तुम सब लोग में सुनते है तो डेफिनिटली उनके मन में बस कि सक्टर विश्ट कहुं इतने जल्दी कैसी आ सकते हैं यह बूरा वराहा कि इतना जल्दी हो जायए Bash We Mr. कि चीज़ों से अंधादा लगा सकते हैं कि सेटिंग मौांटेंगेस्ट है इसका मतलब जो सटिंग मौांटेंगेस्ट है वह ज़रूर इन सेक्टर विष्ट को पहले देखगे होंगी और अगर वह सब्सक्राइब को पहले से पता था और इसी के साथ हम लोग को ही चीज़ भी पता चलती है कि जो सिटिंग माउंटेन गेस्ट है वो बस एक युनियोर्ट सुप्रीम माश्रनी है में भी हो सकता है कि वह काफी जादा पाफुल हो लेकिन वह अपनी पावर्स को हाइट कर रहे हो क्योंकि अगर वह इसन्ट से बिलॉंग करते हैं तो डैफिनेटली अब तक तो वह और भी काफी अधा पाफुल हो चुक्के होंगे एक अलग वीडियो में डिसक्रस करेंगे इसके बदम लोग देखने के लिए मिल वाइट स्पेस लेवल तक भी नहीं पहुचा ऐसे कैसे होजगता है करके वह कहता है कि जलती जल्ट वाइट स्पेस लेवल तक पहुचना पड़ेगा वरना वरना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा मैं अपने यूनिवर्स को भी नहीं प्रोटेक्ट कर पाऊंगा मे वह को एक और चीज़ पता चलती है कि जो पॉपल मुन हो ले लैंड एंसिस्टर है यह भी एस्टन सीवलाइजेशन से बिलांग करते हैं और मैं भी हो सकता है कि और भी जादा पाऊफूल हो मतलब यह जिस तरीके सा भी बोड़ आए कि ट्रू आप वॉइट स्पेस लेवल को और रीच कर चुका और यह और भी जादा पाऊफूल हो लेकिन यहाँ पर यह इसकी कोई दूसरी बॉड़ी हो इस लेटर ले इन चुटे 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 टापिक्स के ऊपर एक आधे आधे घंटे की वीडियो बन सकती है क्योंकि यह काफी आधा डीटियल और डीप औ जो की काफी यह दा कमरे होता है लेकिन धीरे धीरे करते हैं मॉंटिप्लाइब होता है और यह लगभभग लवग एक करीब हो जाता मतलब एक मीलियों और जब यह एक लाग यह फिर एक मिलियन होता है इसी के बाद हम लोगों को देखने के मिलता है सदंदे इनकी जो ब्रेडिंग होती है वो रुख जाती है और इसके बार जो सेक्टर बिस्ट होता है यह सब अपने इनिशल फेज में है तो इन सब को मारना थोड़ा सा आसान है यह अपने इनिशल फेज में सबसे ज़्यादा कमजोर होता है लेकिन इसी के बाद इसके बाद इसके सेक्टर बिस्ट बचेगा तो वो गिंग बन जाएगा जिसके बाद उसके सेक्टर सबसे बड़ा रीजन है जिसके वदे से यह जो प्राइमल यून्यूर्स है उसने इन सारी तीजियों को और्गनाईज किया है ना चाहते हुए बाद भी जो युमनाइ्ड लाइफ ओर्म है यह हमारे वर्ल्ड का नहीं है इसके बाद भी से यहाँ पे लाया गया यह वो सारी चीज Essential ओ calend Stream अगर तुम लोग को सर्वाइब करना है तो तुमें ज्यादा से ज़ादा पावफुल बनना पड़ेगा ज्यादा से जादा जो मशीन वैलियूबल जै और जितनी भी चीज़े हैं वो वर्ल्ड उप जिन से लानी पड़ेगे ताकि तुम ज्यादा ज़ादा पावफुल बन स चुके होंगे बस बड़े मुश्किल सब्सक्राइब कर पाएंगे और उनकी भी कोई भी गैरंटी नहीं कि वह सर्वाइब कर पाएंगे क्योंकि जो सेक्टर बीस्त वह एक ऐसा लाइफ फॉर्म है जो कि पूरी की पूरी लाइफ फॉर्म को खतम करने के लिए पैदा होता क्योंकि Primal Universe खतम होने के बाद वापिस से Origin बन जाती है और कुछ लाकों सालों के बाद वापिस से कुछ Reaction वगिहरा होती है इसके बाद जो Primal Universe हैowो Origin से वापिस से Primal Universe बनती है और वापिस से एक नई जनरेशन स्टार्ट होती है एक New Incogndessus題र अरजटे हो जाता है पहले से जानता था आपने बहुत पहले मेरे एपिसोड के इंदर सुना होगा कि यह जो पर मोली लैंड और इस एंपर यहां यह तीन क्युक्याइस हर तीन इन्क अरा के बाद एक सेक्टर बीस पाई पैदा होता है और जैसी सेक्टर बीस पाई होता है इन्दर इतना ही अप नियुक्त इना चाहंगा धी अप लोगों कोई डेंगे ने के लिए मिल जाएगा नेक्स्ट एपिसोड जो होगा वो परसो तक आ जाएगा या फिर कल भी आ सकता है या फिर परसो तक तो मैं डाली दोंगा कुछ भी करके मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के अंदर तब तक के लिए बाबाए